हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग NCERT का जो पिछला इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री का इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिकल का जो हम लोग थ्योरी दिए थे, उसके बाद हमारा जो चैप्टर है NCERT का फर्स्ट चैप्टर, उसको अब सॉल्यूशन करेंगे। NCERT सॉल्यूशन करने के बाद आपको बहुत सारा क्वेश्चन अदर अदर बुक का भी वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशन करवाया जाएगा, लेकिन प्रॉपरली अभी फिलहाल के लिए एग्जाम के रिलेटेड हम लोग फोकस करेंगे। जितना भी NCERT क्वेश्चन है सबको मैं सॉल्यूशन के सॉल्यूशन देकर वीडियो के माध्यम से आपके अपने यूट्यूब चैनल NRG mathematics पे अपलोड कर दिया जाए। ठीक है, तो चलिए कुछ थोड़ा सा पिछले चीज़ का रिवीजन कर लेते हैं। मेरा जो थ्योरी और कॉन्सेप्ट था वो हमारा थ्योरी और कॉन्सेप्ट क्या था कि यह हमारा क्वाड्रेंट है और इनवर्स में इसका कोई लेना देना नहीं है। ये हमारा फर्स्ट है, ये सेकंड और क्या है, थर्ड है। बस इस चीज़ को याद रखिएगा और आपको मात्र तीन चीज़ ही याद रखना है, बाकी सारे चीज़ों को नहीं याद रखना है। साइन के बारे में, कॉस के बारे में और टेन के बारे में, इसके बारे में बस याद रखिए, आपका सारा काम हो जाएगा। कि साइन जो है अपना पॉजिटिव वैल्यू, साइन अपने साथ अगर पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, कॉस अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है तो वो भी फर्स्ट में जाएगा, और टेन अपने साथ पॉजिटिव रख रहा है तो वो भी कहाँ जाएगा, फर्स्ट में जाएगा। इसी चीज़ को हम आप पिछले वीडियो में मैंने सारा इसके थ्योरी के बारे में बता दिया था। उसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाया जिसमें फॉर्मूला के बारे में जिक्र है। आपको बस ये तीन चीज़ याद रखना है कि अगर इन, इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिकल के साथ, इनवर्स है यहाँ पे, इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन के साथ अगर पॉजिटिव आया तो सारे के सारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएंगे, ठीक है। और अगर इनके साथ नेगेटिव आया तो सिर्फ और सिर्फ यही एक फंक्शन है जो पाई माइनस करके हम लोग बनाते हैं। बाकी ये दोनों जो क्वेश्चन है आपको पाई माइनस करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट नेगेटिव आंसर ले लेंगे। तो चलिए फिलहाल हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये आपका NCERT का 2.1 NCERT का जो प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है, 9 क्वेश्चन है, वो 9 क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे साइन इनवर्स माइनस टू। आपको ये सब एग्जाम में ऑब्जेक्टिव पूछेगा तो आप ऑब्जेक्टिव के रिले ऑब्जेक्टिव को देखकर इसको बनाइए। साइन इनवर्स अपने साथ क्या रख रहा है, साइन इनवर्स अपने साथ नेगेटिव वैल्यू रख रहा है, तो बोलिएगा साइन इनवर्स अपने साथ अपने साथ नेगेटिव वैल्यू रख रहा है, नेगेटिव वैल्यू रखता है, रख रहा है, अतः अतः कंफर्म, ये इंग्लिश में बोलेंगे here sine inverse is in negative value, so the the answer will be in first fourth quadrant. खैर अभी हम बिहार बोर्ड को लेके इस चीज़ को पढ़ा रहे हैं तो बिहार बोर्ड के रिलेटेड ही रहेगा और cbsE के लिए भी हम लोग करवाएंगे। तो यहाँ पे sine inverse minus one by two है जो अपने साथ यहाँ पे जो वैल्यू रख रहा है साइन इनवर्स अपने साथ नेगेटिव वैल्यू को रख रहा है, अतः इसका आंसर जो होगा, आंसर जो हमारा होगा वो फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा नेगेटिव आंसर होता है। जितने भी फोर्थ क्वाड्रेंट के आंसर हैं वो सारे के सारे नेगेटिव होते हैं। तो आपको बनाना कैसे है, तो बस सिंपल सी बात यहाँ लिख देना है sine inverse minus one by two इसका आंसर फोर्थ क्वाड्रेंट में है, इसलिए फोर्थ क्वाड्रेंट में जितने भी एंगल्स हैं वो सारे के सारे माइनस होते हैं। आगे आप माइनस लगा लीजिए। और बस आपको ये पता होना चाहिए कि साइन की वैल्यू वन बाई दो कहाँ होती है। साइन की वैल्यू वन बाई दो होती है तीस डिग्री पे, और तीस डिग्री को हम लोग लिख सकते हैं, तीस डिग्री बराबर लिखाता है पाई बाई सिक्स, इसलिए पाई बाई सिक्स लगाना है, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में जितने भी प्रिंसिपल वैल्यू हैं सारे के सारे नेगेटिव है, और ये आपका आंसर हो जाएगा। इसके थ्योरी और कॉन्सेप्ट को समझने के लिए पहला जो वीडियो है उसमें जाकर देखिए कि ये मैंने क्या बताया था कि साइन इनवर्स अपने साथ अगर नेगेटिव रखता है तो उसका सारा का सारा आंसर ऋणात्मक हो जाता है, और कॉस इनवर्स अपने साथ नेगेटिव रखता है तो उसको पाई में से घटाकर हम लोग आंसर निकालते हैं। बस यही ती, तीन चीज़ ही याद रखना है, साइन इनवर्स, कॉस इनवर्स और टेन इनवर्स। आपका यह पहला प्रश्न कंप्लीट हो गया। और आप पहले कॉन्सेप्ट में आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि आप इसको डोमेन रेंज क्या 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 करने की ज़रूरत नहीं है। बशर्ते आपको याद रखना है कि साइन इनवर्स जो हमारा फंक्शन है वो पॉजिटिव वैल्यू फर्स्ट क्वाड्रेंट में रखेगा और नेगेटिव वैल्यू फोर्थ क्वाड्रेंट में रखेगा, और जितने भी नेगेटिव वैल्यू हैं सारे के सारे कौन कौन हैं, minus pi by three, minus pi by four, minus pi by six और माइनस पाई बाई टू। बस यही वैल्यू को आपको ध्यान में रखना है। अब आगे का कॉन्सेप्ट देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, cos inverse root three by two. अब cos inverse root three by two है तो आपके दिमाग में आया होगा कि कॉस तो अपने साथ पॉजिटिव रखा है, तो कॉस इनवर्स पॉजिटिव रख रहा है तो जितने भी इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन हैं अगर वो अपने साथ पॉजिटिव रखते हैं तो उनका सीधा सा आंसर फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा। तो ये तो हमारा आंसर फर्स्ट क्वाड्रेंट में चला जाएगा। मैं सॉल्यूशन इसका भी करवाऊंगा। अगला है कॉसेक इनवर्स टू, डरने की जरूरत नहीं है, मैंने बोला मात्र तीन याद रखना है। कॉसेक का उल्टा होता है साइन, दो को उल्टा होता है वन बाई दो, बस साइन का वन बाई दो वैल्यू निकाल लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए हमारा दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं। दूसरा नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, हाँ एक और बात, जब हम बोर्ड से थोड़ा सा हट जाएं तो अगर आपको लगे कि स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको अगर लगे कि नहीं सॉल्यूशन करना है तो वीडियो को पॉज कीजिए और वीडियो को पॉज करने के बाद कॉपी पे आराम से इसको लिख लीजिए। एक और बात, अगर आपको लगता है कि नहीं हम सिर्फ वीडियो देखना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक। अगर हमारा स्पीड ज़्यादा लग रहा है तो आपके यूट्यूब में ऐसा फंक्शन है कि आप हमारे स्पीड को कम कर सकते हैं, या मेरा स्पीड कम लग रहा है तो मेरे यूट्यूब में फंक्शन है कि आपके, सॉरी सबके यूट्यूब में फंक्शन है कि उस स्पीड को ज़्यादा कर सकते हैं। क्वेश्चन हमारा दूसरा नंबर है, दूसरा नंबर क्वेश्चन है cos inverse root three by two. बस यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ हेयर, हेयर यहाँ कॉस इनवर्स अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, पॉजिटिव रख रहा है, इसीलिए देयरफॉर आपका जो कॉस इनवर्स का वैल्यू होगा वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। तो cos inverse root three by दो का मान वैल्यू, वैल्यू प्रथम चतुर्थांश फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, इसलिए लिखिएगा cos inverse root three by दो। ये cos inverse root three by दो का मान कितना हो जाएगा, तो बस आप ये दिमाग में रखिए कि कॉस थीटा का मान रूट थ्री बटा दो कब होता है, और वो होता है थर्टी डिग्री, और थर्टी डिग्री को हम लोग कहते हैं, थर्टी डिग्री को कहते हैं पाई बाई सिक्स, इसलिए पाई बाई सिक्स हो जाएगा। क्यों पाई बाई सिक्स हो रहा है? क्योंकि कॉस इनवर्स अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, और पॉजिटिव वैल्यू रखने वाला जो होता है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट का आंसर देता है। और इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री में मैंने प-, पहले लेक्चर में ही बताया था कि फर्स्ट क्वाड्रेंट अर्थात पॉजिटिव एंगल, सेकंड क्वाड्रेंट भी positive angle, but fourth quadrant is negative angle, third quadrant is not possible inverse trigonometrical function. चलिए दूसरा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। इस क्वेश्चन को आप लोग अपना स्क्रीनशॉट लीजिए, लेकिन ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा कि इसको हम अपने कॉपी पे ही रख लें। कॉपी पे रखने से क्या होगा कि आप मेरे वीडियो को पढ़ते जाइएगा और उसका सॉल्यूशन देखते जाइएगा, इससे होगा आपको प्रैक्टिस आएगा। बोर्ड में अगर अच्छे नंबर्स लाने हैं तो जितने भी NCERT क्वेश्चन है उसको तीन बार, चार बार, पाँच बार बना लीजिए, क्योंकि लगभग NCERT से अप्रॉक्स लगभग सारे क्वेश्चन NCERT से आ जाते हैं बिहार बोर्ड में। अब आगे हमारा जो क्वेश्चन है तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ये आपका कंप्लीट हो गया। चलिए इसको हटा लीजिए। तीसरा नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है वो देखिएगा। तीसरा नंबर हमारा क्वेश्चन है, तीसरा नंबर जो हमारा क्वेश्चन है कॉसेक इनवर्स दो। अब इसको कैसे करेंगे, हम बोले, मैंने क्या बताया आपको कि मात्र तीन ही चीज़ आपको ध्यान रखना है, मात्र तीन ही चीज़ ध्यान रखना है, साइन कॉस और टाइन, बाकी तीन को याद रखने की जरूरत नहीं है, ये तीन से आपका प्रॉपरली काम हो जाएगा। तो कॉसेक इनवर्स दो है तो इसका आंसर क्या होगा, तो पहले इसको क्या कीजिए कि कॉसेक का उल्टा होता है साइन, तो कॉसेक इनवर्स का भी उल्टा क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स। जब यह इसका उल्टा इसको लिखे हैं तो दो का भी उल्टा होता है वन बटा दो। अब इसका मान बताइए, तो लिखिएगा यहाँ साइन इनवर्स अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, इसीलिए साइन इनवर्स वन बाई टू का मुख्य मान या प्रिंसिपल वैल्यू प्रथम चतुर्थांश फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। Therefore sine inverse one by two equals to लिख सकते हैं कॉसेक इनवर्स, साइन का उल्टा कॉसेक वन बटा दो का उल्टा दो, और साइन का वैल्यू वन बटा दो कहाँ पे होता है, तीस डिग्री पर, तो इसको लिख सकते हैं पाई बाई सिक्स आंसर। इस तरह से इसको आप बना सकते हैं। बुक में बहुत सारा कॉन्सेप्ट है, आपको डोमेन रेंज के बारे में बताया जाएगा, आप उस कॉन्सेप्ट को मत देखिए, कभी एग्जाम में ऐसा पूछता नहीं है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि आप इसको बना के दीजिए, बनाने पे भी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि बहुत यूनिक तरीका है ये निकालने का। आपको बस ध्यान रखना है कि इसका रेंज कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, नेगेटिव रहने पे क्या होगा, पॉजिटिव रहने पे क्या होगा, ये सारे चीज़ों को ध्यान देना होगा। और याद रखिए आपका ट्वेल्थ एग्जाम है और मैं आपके लिए खड़ा हूँ कि ट्वेल्थ में आप बेहतर नंबर लाइए। बेहतर नंबर लाने के लिए आपको मेहनत करना होगा। मैं पूरा ट्वेल्थ वीडियो, ट्वेल्थ कोर्स पूरा यूट्यूब के माध्यम से टोटल वीडियो NCERT का सॉल्यूशन के साथ आपके साथ आ रहा हूं। Onkar Verma NRG mathematics मेरा चैनल है, आप सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को जितना ज़्यादा हो सके सबको बताइए कि यूट्यूब पर एक चैनल है जो आपके ही एरिया के एक टीचर्स हैं, जो पूरे वीडियो को, पूरे चैप्टर्स को सॉल्यूशन करवाकर इन आपके यूट्यूब चैनल में डाल दिया, डालेंगे। और आपको एक ऐसा अनुभव होगा कि पूरा सॉल्यूशन जो आप खरीदने जाते हैं सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये वो लेने की ज़रूरत नहीं है, एकमात्र फ्री में आपको पूरा सॉल्यूशन कैसे काम करता है, नहीं काम करता है, क्या ट्रिक है, नहीं ट्रिक है, ट्रिक का उत्पन्न कैसे हुआ, सारा चीज़ बताया जाएगा। बस एक जुनून के साथ पढ़ाई कीजिए और याद रखिए, अगर आपका ट्वेल्थ बहुत बेहतर होगा तो आने वाला समय भी आपका बहुत बेहतर होगा, याद रखें। और इस चीज़ को कभी भुनाए नहीं, क्योंकि अगर ट्वेल्थ दोबारा आपके ज़िंदगी में पहुंचा तो शर्मिंदगी के साथ पहुंचेगा। ट्वेल्थ दोबारा नहीं आना चाहिए दोस्तों, बस ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन को, अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी ध्यान रखना है कि आपका एग्जाम है, मेरा नहीं, हम लोग सिर्फ माध्यम हैं कि आपको आगे का रास्ता बताएंगे, लेकिन करना आपको है। जुनून आपके पास होना चाहिए। माँ बाप का सपना आपका है, आपके माँ बाप का सपना है और आपका भी सपना है। सपने को पूरा कीजिए, आगे बढ़िए और दम लगा के जितना हो सके उतना मेहनत कीजिए। दो बार, तीन बार, चार बार कॉन्सेप्ट को पढ़िए, पूरे वीडियो को लगन के साथ पढ़िए, जुनून के साथ पढ़िए, क्योंकि अगर आप पढ़ाई कीजिएगा रिजल्ट होगा, समाज में नाम होगा, माँ बाप का नाम रोशन होगा और आपका भी नाम रोशन होगा। अगर आप मेरे वीडियो से पढ़कर आपका और अच्छा नंबर आता है तो इसमें मेरा भी थोड़ा सा ये होगा कि नहीं हमने आपको पढ़ाया। मेरे, मेरे को थोड़ी पता चलेगा कि आप पढ़ें, लेकिन मेरे को खुशी होगी कि आपको मेरे वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा मिला है। चलिए आगे का क्वेश्चन देखेंगे, चौथा नंबर क्वेश्चन। बस आप आप लोग अपना ध्यान रखिए और प्रॉपरली पढ़ाई कीजिए। ज़्यादा टाइम नहीं है बोर्ड का, अभी भी टाइम है कि आप मेहनत कर सकते हैं। जिनका सिलेबस छूटा हुआ है, चाहे वो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं, मैं डेली एक घंटे डेढ़ घंटे का वीडियो अपलोड करता जाऊंगा यूट्यूब, अपने यूट्यूब चैनल पे, जो आपका यूट्यूब चैनल है। अगर आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो उन लोगों को बताइए जिन लोगों के पास पढ़ने का साधन तो है लेकिन बेचारे रेगुलर नहीं हो पाते हैं, चाहे किसी कारणवश पढ़ नहीं पा रहे हैं, उनको मेरा वीडियो पहुंचाइए, क्योंकि मैं पूरा ट्वेल्थ का math free of cost YouTube पे डालने वाला हूँ। पूरा चैप्टर का सॉल्यूशन, जिसमें आपको कोई बुक सॉल्यूशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कैसे कैसे काम करता है नहीं करता है सारा चीज़ बताऊंगा। अब आगे का चीज़, अगला हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है tan inverse minus root three बराबर क्या होगा। तो लिखेंगे यहाँ टेन इनवर्स अपने साथ नेगेटिव वैल्यू रख रहा है, नेगेटिव वैल्यू रख रहा है, therefore tan inverse minus root three का मान का मान फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ चतुर्थांश भी इसको बोल सकते हैं, चतुर्थांश में होगा। और चौथे चतुर्थांश में जितने भी मान होते हैं सारे के सारे नेगेटिव एंगल होते हैं। देयरफॉर आप लिखिएगा tan inverse minus root three. आप बस यह बताइए कि टेन इनवर्स रूट थ्री का मान, टेन टेन थीटा का मान रूट थ्री कब होता है, सिक्सटी डिग्री। तो सिक्सटी डिग्री बोले तो सिक्सटी डिग्री बोले तो पाई बाय थ्री आप लगा दीजिएगा पाई बाय थ्री, बट चौथे क्वाड्रेंट में आंसर होगा तो माइनस होगा, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, चलिए अब आगे का क्वेश्चन देखिएगा। स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन मेरा कहना है कि स्क्रीनशॉट से ज़्यादा काम करेगा आपके खुद के बनाए नोट से, क्योंकि आपको वो याद रहेगा कि आपने क्या-क्या लिखा, मैंने क्या-क्या कहा और आप क्वेश्चन बता बनाते वक्त वहाँ पे क्या नोटिंग किए। सिर्फ वीडियो मत देखिए, पेन पेपर लीजिए और उसको एकदम सरलता के साथ, सघनता के साथ मेहनत करके पूरे पूरे लगन के साथ पढ़ाई कीजिए। ट्वेल्थ में नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं है, बशर्ते आपके पास जुनून होना चाहिए, एक मकसद होना चाहिए कि आप करना क्या चाहते हैं। इस मकसद से जी जिए और आगे बढ़िए। हम आपके साथ हैं, बस आपका सपोर्ट चाहिए। एक छोटे से चैनल के माध्यम से हम आपके पास आए हैं और बस हम ये चाहते हैं कि आप आगे बढ़ते जाइए और आपका भविष्य उज्जवल रहे। आगे का क्वेश्चन है पाँचवा number, cos inverse minus one by दो। चलिए क्वेश्चन बहुत लाजवाब आया, क्वेश्चन बहुत लाजवाब आया। नेगेटिव तो ढूंढ ही रहे थे कि कॉस का नेगेटिव कैसे काम करेगा, तो आपको बताया गया था फर्स्ट चैप्टर में, पहला वीडियो, पहला लेक्चर में कि अगर कॉस अपने साथ नेगेटिव मान रख रहा है तो कुछ नहीं कीजिएगा, वो सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया। और सेकंड क्वाड्रेंट में आंसर लाने के लिए आपको बस पाई में से घटा देना है। पाई में से क्या करना है, घटा देना है। तो लिखेंगे यहाँ, यहाँ कॉस इनवर्स माइनस वन बटा दो का मान नेगेटिव है। क्या है, नेगेटिव है। कहो कॉस इनवर्स वन बटा दो में ऋणात्मक मान है। कॉस इनवर्स में क्या लिख रहे थे जी, कॉस इनवर्स में ऋणात्मक मान है, अतः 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 इसका आंसर, इसका आंसर सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। अब क्वेश्चन बोलिएगा सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, आप तो भी बोल रहे थे फोर्थ में होगा। फोर्थ में सिर्फ और सिर्फ साइन और टेन का होगा, तीन ही तो याद रखना, साइन कॉस टेन। साइन और टेन का फोर्थ में होगा और कॉस का जो आंसर होगा वो आपका सेकंड में होगा। कॉस,
फोर्थ में ना होगा क्या?
कॉस इनवर्स जो है अपने साथ नेगेटिव रख रहा है, तो यहां लिखिएगा कॉस इनवर्स अपने साथ नेगेटिव मान रख रहा है, अतः इसका आंसर सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। Therefore cos inverse minus one by two, तो पता कीजिए कि इसका वन बटा दो मान कब होता है, एक बटा दो होता है सिक्सटी डिग्री पर, और सिक्सटी डिग्री को आप लिख सकते हैं पाई बाई थ्री, आप यहाँ पे पाई बाई थ्री लिख दीजिए। बट इस सेकंड क्वाड्रेंट का आंसर नहीं है। सेकंड क्वाड्रेंट लाने के लिए आपको 180 में से घटाना होगा, क्योंकि इस क्वाड्रेंट में है वो। और क्यों घटाया जाता है, लेक्चर में जाकर देखिए। आप लेक्चर को शुरुआती से लेके आज तक पहुंचिएगा, मजा आएगा। चाहे ऐसा हो कि आप जो पहला लेक्चर है, पहला लेक्चर के बाद शायद दूसरा लेक्चर में ही हम इसके बारे में डिस्कशन किए थे, दूसरे के बाद डायरेक्ट इस लेक्चर को देखिए। थर्ड लेक्चर जो हमारा है उसको मत देखिए, थर्ड लेक्चर में पूरा फॉर्मुलेटिव है, उसमें फॉर्मूला कैसे कैसे आया वो है। सेकंड लेक्चर के बाद देखिएगा सारा समझ में आएगा कि कॉस इनवर्स अपने साथ नेगेटिव रख रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट बोले तो पाई में से पॉजिटिव वैल्यू वाले को घटा देना है। तो बताइए कॉस थीटा का मान वन बटा दो कब होता है, साठ डिग्री, पाई में से घटा दीजिएगा, तीन एका तीन में से एक जाएगा दो पाई बटा थ्री आंसर। ये देखिए कितना इजी है, आपको डोमेन और रेंज का कोई केस ही लेके नहीं चलना है, बस बस याद रखना है कॉस इनवर्स कहाँ पे आंसर देता है, टेन इनवर्स कहाँ पे देता है, साइन इनवर्स कहाँ पे देता है। साइन इनवर्स पॉजिटिव रखता है फर्स्ट में, कॉस इनवर्स पॉजिटिव रखता है फर्स्ट में, टेन इनवर्स पॉजिटिव रखता है फर्स्ट में, बट साइन इनवर्स नेगेटिव रखता है फोर्थ में, cot sorry tan inverse negative रखता है वो भी फोर्थ में, लेकिन कॉस इनवर्स नेगेटिव रखता है सेकंड में। और जब सेकंड वाला आंसर जहां भी दिखेगा बस पाई में से इसके पॉजिटिव वाले मान को क्या कर दीजिएगा, घटा दीजिएगा। तो बताइए कॉस थीटा का मान वन बटा दो कब होता है, माइनस वन बटा दो नहीं, कॉस थीटा का मान वन बटा दो कब होता है, पाई बाई थ्री पर। सेकंड क्वाड्रेंट है, पाई में से घटा दीजिए, आ जाएगा तुरंत आपका आंसर आ जाएगा, इसमें रटने की भी जरूरत नहीं है। चलिए अब इस चीज को उतार लीजिए कॉपी पर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन है, tan inverse minus one negative है, tan inverse minus one negative है। आप डायरेक्ट बताइएगा टेन इनवर्स माइनस नेगेटिव है, फोर्थ क्वाड्रेंट लिखने की क्या जरूरत है, फोर्थ क्वाड्रेंट नेगेटिव एंगल, तो टेन वन का मान होता है पाई बटा फोर पे, फोर्थ क्वाड्रेंट में ऑलरेडी सारे एंगल नेगेटिव होते हैं, पाई बाई फोर आंसर। इस तरह से आप डायरेक्ट बना सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि टेन इनवर्स का नेगेटिव मान फोर्थ में, टेन इनवर्स का पॉजिटिव मान फर्स्ट में, कॉस इनवर्स का नेगेटिव मान सेकंड में, और साइन इनवर्स का नेगेटिव मान फोर्थ में, साइन इनवर्स का पॉजिटिव मान फर्स्ट में। बस इस चीज़ को याद रखिए और जो हम बोल रहे हैं उसको बस नोट करके एक जगह एक सघनता के साथ उसको बस याद कर लीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और एक चीज़ याद रखिए, एक क्वेश्चन आपके लिए ईजी हो जाएगा, चुटकी में बना लीजिएगा। चलिए अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं। आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन है, टेन इनवर्स हो गया, हाँ अब सेक इनवर्स आ गया जी, बेहतर क्वेश्चन आपका। अब बोलिएगा सेक इनवर्स आप क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं, जरूरत ही नहीं है सेक इनवर्स बताने की, सेक इनवर्स का उल्टा करके सिस्टम लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए हमारा पांचवा छठा हो गया, अब हम सातवां नंबर क्वेश्चन पे आ रहे हैं। सातवां नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, सातवां नंबर जो क्वेश्चन है वो देखिएगा। सातवां नंबर जो क्वेश्चन है वो है हमारा सेवन नंबर सेक इनवर्स दो बाई रूट थ्री। बस कुछ नहीं करना है जी, तीन ही तो याद करने के लिए बताए थे। तो सेक का उल्टा क्या होता है, कॉस इनवर्स, सेक इनवर्स का उल्टा कॉस इनवर्स, दो बटा रूट थ्री का उल्टा रूट थ्री बटा दो। क्या बोलिएगा, यहाँ कॉस इनवर्स अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, therefore cos inverse root three बटा दो का मान फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। Therefore cos inverse root three बटा दो का मान तो फर्स्ट में होगा, लेकिन कॉस का उल्टा सेक इनवर्स और रूट थ्री बटा उल्टा दो बटा रूट थ्री, और रूट थ्री बटा दो कब होता है, तीस डिग्री, तीस डिग्री बोले बोले तो पाई बटा
साठ डिग्री
पाई ठीक तो है, पाई बटा
हम्म सिक्स सिक्स
सिक्स, पाई बटा सिक्स, तीस तीस डिग्री, बड़ा कंफ्यूजन है जी इसमें तो। चलिए तीस डिग्री बोले पाई बटा सिक्स, ये आपका आंसर हो जाएगा। बस यही कॉन्सेप्ट याद रखना है, कॉन्सेप्ट में कुछ है नहीं, डोमेन रेंज की जरूरत नहीं है। बस इस कॉन्सेप्ट को देखिए, वीडियो देखिए, अच्छा लगे दोस्तों के पास पहुंचाइए कि आपको फ्री में सब कुछ मिल रहा है, तो बस उसको ऑब्जर्व कीजिए। नॉलेज हर जगह से लेना चाहिए, मैं किसी को मना नहीं करता कहाँ पढ़ रहे हैं क्या कर रहे हैं, बस नॉलेज को ग्रहण कीजिए। लेकिन नॉलेज ग्रहण करने की शक्ति जो हो ज़बरदस्त होनी चाहिए। आप जब पढ़ाई करें तो लगे कि आपको फील हो कि नहीं मैंने आज पढ़ाई किया है, क्योंकि बोर्ड दोबारा आ गया आपके ज़िंदगी में तो आपको बेइज्जती करवा देगा। लेकिन अगर बोर्ड एक ही बार आकर आपको अस्सी परसेंट, बिरासी परसेंट, चौरासी परसेंट, उसके बाद जब आप मैथ लिए हुए हों और आप बी सी सी का एग्जाम दे रहे हो, जेई मेंस का एग्जाम दे रहे हो, अगर अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपको अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज मिल जाएंगे। आज नॉर्मल ग्रेजुएशन डिग्री से बहुत अच्छा है कि आप एक टेक्निकल डिग्री अपने साथ रखिए, बहुत काम देगा। चलिए आगे का क्वेश्चन हमारा फिर आया कॉट, फिर इसको कैसे बनाएंगे, फिर वही प्रोसेस लगाएंगे। सेवन से आगे एट नंबर क्वेश्चन पे NCERT अब बंद होने वाला है पहला चैप्टर, और हम लोग सेकंड चैप्टर में कुछ देर में प्रवेश करने वाले हैं, जिसके लिए हम्म, पास कर दो।
लाइन का टांग रहे हैं। शुरू शुरू कम मिनट।
हाँ थोड़ा सा माफ़ कीजिएगा, लाइट कट गई थी, अभी तो इन्वर्टर नहीं है, डायरेक्टली लाइट करता तो अंधारा हो गया, लेकिन फिर भी हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। छोड़िए, हमारा क्वेश्चन कहाँ पे था, कॉट इनवर्स रूट थ्री। चलिए आइए आठवां number question, cot inverse root three. मैंने बोला बस तीन ही याद रखना है, जरूरत नहीं है इसको याद करने का। कॉट का उल्टा टेन इनवर्स, रूट थ्री का उल्टा वन बटा रूट थ्री। इसके बारे में क्या जानते हैं, टेन अपने साथ क्या लिखा लिखेंगे यहाँ टेन इनवर्स, हले हला यही लड़का, टेन इनवर्स अपने साथ, अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, रख रहा है, देयरफॉर, देयरफॉर टेन इनवर्स अपने साथ पॉजिटिव वैल्यू रख रहा है, देयरफॉर इसका अंश, इसका मान फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। देयरफॉर लिखिएगा tan inverse one by root three, और हम जानते हैं टेन इनवर्स का मान, टेन थीटा का मान रूट थ्री होता है पाई बाई सिक्स, बोले तो तीस डिग्री पे, और टेन इनवर्स रूट थ्री को आप वन बाई रूट थ्री को लिख सकते हैं टेन का उल्टा कॉट, वन बटा रूट थ्री का उल्टा रूट थ्री, आंसर हो गया। आप इसका आंसर बताइए चाहे इसका आंसर बताइए, दोनों एक ही रहेगा। अब आगे हमारा आया cos inverse one minus one by root two. तो इस, इस तरह से आपको एकदम छोटा सा आसान तरीका है। पहला चैप्टर आपको कंप्लीट होने के कगार पर है। अब हम लोग आठवां नंबर से आ गए नौवां नंबर पे क्वेश्चन पे। नौवां नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, थोड़ा अगर फास्ट लगे तो यूट्यूब में आपका ऐसा दिया हुआ है कि आप स्पीड को कम कर सकते हैं, और अपना कमेंट छोड़िए कि हाँ सर ज़्यादा फास्ट है या ज़्यादा स्लो है। तो अगले वीडियो में थोड़ा सा इससे और बेहतर स्पीड या बेहतर कम स्पीड में आएंगे आपके लिए, क्योंकि पढ़ना आपको है, हम लोग तो भाई बना चुके हैं सब चीज़ बहुत पहले ही। नाइन का जो हमारा क्वेश्चन है cos inverse minus one by root two, simple सी बात है, कॉस इनवर्स अपने साथ नेगेटिव वैल्यू लिखेंगे, यहाँ कॉस इनवर्स अपने साथ नेगेटिव वैल्यू, नेगेटिव वैल्यू रख रहा है, देयरफॉर कॉस इनवर्स का मान सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। क्यों होगा? क्योंकि कॉस ही तो एक है जो नेगेटिव रखने पर सेकंड जाता है। Therefore cos inverse minus one by root two, मान क्या निकालना है, बस पता करना है कि वन बाई रूट टू कब होता है। वन बटा रूट टू होता है पाई बाई फोर पे, लेकिन सेकंड का होने के कारण पाई में से घटाइएगा तो फोर एक फोर में से एक जाएगा three pi by four, answer हो गया आपका। इस तरह से ये जितने भी ऑब्जेक्टिव्स हैं बोर्ड में पूछता है वो ऑब्जेक्टिव आपको कंप्लीट है। अब हम लोग कुछ जो क्वेश्चन बचा हुआ है NCERT बुक नहीं है, हम अपने मोबाइल में भी पीडीएफ रखें, मोबाइल के पीडीएफ से आपको अगला क्वेश्चन आपको करवाया जाएगा। नाइन क्वेश्चन कंप्लीट है। नाइन के बाद आपका टेंथ है, टेंथ आपका है कॉसेक इनवर्स। अभी एक और क्वेश्चन है cosec inverse minus root two, ये हमारा क्वेश्चन है दसवां नंबर। हाँ, तो इसको कैसे बनाएंगे, तो लिखेंगे टेन नंबर में कि cosec inverse minus root two है, देयरफॉर कॉसेक का उल्टा होता है साइन, तो कॉसेक इनवर्स का उल्टा हो जाएगा साइन इनवर्स, माइनस वन बटा रूट टू का उल्टा हो जाएगा माइनस वन बटा रूट टू, साइन इनवर्स अपने साथ नेगेटिव मान, नेगेटिव मान बोले तो फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट बोले तो नेगेटिव एंगल, तो पाई बटा फोर होता है one by root two, sine theta का मान पाई बटा फोर पर वन बटा रूट टू, नेगेटिव होने के कारण माइनस पाई बाई फोर, और ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से आपका दस क्वेश्चन कंप्लीट है। अब है ग्यारह, बारह और तेरह, इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, तो चलिए आते हैं इस क्वेश्चन पे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, दस नंबर के बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। ग्यारह नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, ग्यारह नंबर है, अच्छा जोड़ कर बताना है उसका मान कितना आएगा। ग्यारह नंबर जो हमारा क्वेश्चन है, जोड़ कर बताना है मान कितना आएगा। क्वेश्चन ग्यारह नंबर है tan inverse, tan inverse one plus cos inverse minus one बटा दो plus sine inverse minus one बटा दो। देखिए कितना इजी वे में बनेगा ये। Tan inverse one positive value first quadrant, tan theta का मान वन कहाँ होता है, pi by four.
Five four
Cosec inverse minus one बटा रूट टू, कॉस इनवर्स के साथ नेगेटिव एंगल, ठीक है, कॉस इनवर्स के साथ नेगेटिव मान, सेकंड क्वाड्रेंट, इसको भूल जाइए। वन बटा दो कब होता है, पाई बटा थ्री पर, साठ डिग्री पर, तो पाई बटा साठ लिख दीजिए, लेकिन इसका सेकंड क्वाड्रेंट में आंसर होगा पाई बटा थ्री, ठीक है। सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तो पाई में से इसको घटा देंगे, ठीक है। पाई बटा थ्री बोले तो साठ, साठ पे वन बटा दो, साइन के साथ भी नेगेटिव एंगल है, फोर्थ क्वाड्रेंट, और साइन का मान वन बटा दो कब होता है, तीस डिग्री, पाई बटा सिक्स, पाई बटा सिक्स तो यहाँ हो जाएगा माइनस पाई बटा सिक्स, क्योंकि माइनस इन एंगल है ना जब फोर्थ क्वाड्रेंट में होता है। इस तरह से आपका हो जाएगा। आप एलसीएम ले लीजिए चाहे डायरेक्ट कर दीजिए, कितना हो जाएगा आंसर, साठ तीस नब्बे, नब्बे नब्बे पाई, एक सौ अस्सी में से नब्बे घट जाएगा, नब्बे बचेगा, नब्बे में से पाई बटा फोर जोड़ दीजिएगा, नौ चार एक सौ पैंसठ degree, three pi by four answer हो जाएगा आपका। आप ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं ऐड कर पा रहे हैं तो चलिए हम ऐड कर देते हैं डायरेक्टली, आप एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिएगा तो आपका एलसीएम हो जाएगा बारह, तो बारह हो जाएगा तो चार तिया बारह प्लस बारह pi minus four pi minus two pi, ठीक, बारह तीन पंद्रह पाई, चार दो छः पाई, अब बटा हो जाएगा बारह, पंद्रह में छः हो जाएगा नौ पाई बटा बारह, तीन तिया नौ, चार तिया by three pi by four answer. या डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं, इसको आप बोल रहे हैं साठ डिग्री, इसको बोल रहे हैं तीस डिग्री, साठ तीस नब्बे, एक सौ अस्सी में से नब्बे जाएगा नब्बे, और नब्बे में पैंतालीस जोड़िएगा एक सौ पैंतीस, और एक सौ पैंतीस डिग्री को तो ही कहा जाता है थ्री पाई बाई फोर, बस तुरंत आंसर। अगर ऑब्जेक्टिव में आ जाएगा तो आप इस तरह से भी स्पीड से काम कर सकते हैं। चलिए अगला आपका क्वेश्चन जो है बारह नंबर, इस तरह से बनाना है। अब बच्चा बोलता है कि सर इतना शॉर्ट में बनाना है मैथ, जब आपको बोर्ड में दो नंबर का दे देगा आप विस्तार से लिख दीजिए, आपके पास सेंस होना चाहिए कि हाँ हमको वहाँ पे लिखना क्या है। हम लिखेंगे यहाँ पे tan inverse, tan inverse one का मान क्या होगा, तो पहले लिख दीजिएगा आराम से, उसके बारे में भी बताया जाएगा आपको जब चैप्टर में कैसा क्वेश्चन मिलेगा आपको। या मेरे को ये बस लग रहा है कि ऑब्जेक्टिव का ही आएगा, इसलिए ऑब्जेक्टिव रिलेटेड ही हम रखे हैं। चलिए ग्यारह नंबर के बाद हमारा आएगा बारह नंबर। बारह नंबर हमारा क्या है, उतारने का मौका नहीं मिल रहा है तो आप वीडियो को पॉज करके उतार लीजिए, कोई लाइव क्लास नहीं चल रहा है आपका कि आप आगे छूट जाएगा। बारह नंबर है कॉस इनवर्स वन बटा दो प्लस दो साइन इनवर्स वन बटा दो, कुछ नहीं करना है। बारह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें क्या करेंगे, लिखेंगे कॉस इनवर्स वन बटा दो, यहाँ पे दो साइन इनवर्स है, अर्थात आप ऐसे बोलिए दो साइन इनवर्स को लिख सकते हैं साइन इनवर्स वन बाई दो plus sine inverse one by दो। आपको बताया गया है कि अगर कॉस इनवर्स के साथ ये और इसके साथ ये दोनों अगर सेम रहा, ठीक, और माइनस वन से वन के बीच में रहा तो इसका मान होता है पाई बटा दो, ठीक है। अब plus sine inverse one by दो बोल रहा है, तो साइन इनवर्स के साथ पॉजिटिव मान है, पॉजिटिव मान बोले तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट बोले तो वन बटा दो कब होता है तीस डिग्री, तो इसका मान हो जाएगा पाई बटा थ्री, पाई बटा सिक्स। अब दो और छः का एलसीएम छः, दो तिया छः थ्री पाई, और छः का छः तो pi, four pi by six, तो थ्री टू, तो ये हो जाएगा two pi by three answer. इस तरह से आसान हो गया बनाना। आप इस क्वेश्चन को बस इजी वे में बस कैसे सॉल्व करना, आप यहाँ पे चाहते तो टू साइन इनवर्स एक्स का भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, लेकिन नहीं, आपको बस लॉजिक आराम से बनाते जाना है। आप two sine inverse one by two को लिख सकते हैं sine inverse one by two plus sine inverse one by two. अब क्या है कि कॉस इनवर्स अपने साथ भी रखा है वन बाई टू और साइन इनवर्स भी अपने साथ रखा है वन बाई टू, दोनों मिलके हो जाएगा नब्बे डिग्री। नब्बे डिग्री लिख दिया मैंने। साइन इनवर्स अपने साथ नेगेटिव रखा है, पॉजिटिव रखा है, पॉजिटिव रखा है। पॉजिटिव रखने का मतलब क्या है कि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आंसर देगा। तो बस दिमाग लगाइए कि साइन थीटा का मान वन बटा दो होता कब है, सोचिए। तो साइन वन बटा साइन थीटा का मान वन बटा दो होता है तीस डिग्री पर, तीस डिग्री बोले तो पाई बटा सिक्स, दोनों का एलसीएम लेके बना दीजिए, या इसको कह दीजिए नब्बे डिग्री और इसको कह दीजिए तीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री को कहते हैं टू पाई बाई थ्री। जिस तरह से आपको काम करना है मैथ कीजिए। मैथ कभी नहीं कहता है कि मेरा एक ही मेथड है, आपका दिमाग कितना काम करता है वो कहता है मैथ। चलिए हमारा बारह नंबर के बाद हमारा क्वेश्चन नंबर है तेरह। तेरह नंबर जो हमारा क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करके आप अपना कॉपी कंप्लीट कीजिए। क्वेश्चन नंबर हमारा तेरह जो है वो क्या है, साइन इनवर्स एक्स बराबर बाई। तो बोल रहा है क्या, कौन सा ऑप्शन सही है। पहला ऑप्शन हमारा है जीरो से ग्रेट, इस तरह का ऑप्शन है। इसमें कह रहा है क्या कि जीरो के बराबर या जीरो से बड़ा होगा बाई, बट पाई के बराबर या पाई से छोटा होगा। ये तो काम नहीं करता है बाई। बाई कहने का मतलब हो गया रेंज, ये रेंज में आएगा। और रेंज क्या कहता है इसका कि रेंज कहता है कि माइनस पाई बटा दो से लेकर पाई बटा दो तक रहूंगा। अब माइनस पाई बटा दो से लेकर पाई बटा दो कहने का मतलब क्या है कि माइनस पाई बटा दो भी रहेगा और पाई बटा दो भी रहेगा, लेकिन इसके बीच में रहेगा कौन, तो यही बाई, क्योंकि हम रेंज निकाल रहे हैं, नज़दीक वाला डोमेन दूर वाला रेंज, तो बाई का मान आपका ये होगा। और ऑप्शन नंबर आपका कौन सा है, ऑप्शन नंबर आपका बी है। अब आपका आएगा चौदह नंबर क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर आपका इसका बी आंसर हो जाएगा। याद रखना है माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू तक। चौदह नंबर हमारा है tan inverse root three minus sec inverse minus दो का मान कितना होगा। टेन इनवर्स रूट थ्री है तो पहले तो टेन इनवर्स रूट थ्री का मान बताइए। टेन थीटा के साथ सॉरी टेन इनवर्स के साथ पॉजिटिव है फर्स्ट क्वाड्रेंट, रूट थ्री साठ डिग्री, साठ डिग्री बोले तो पाई बाई थ्री माइनस। अब ये भाई इसका कॉन्सेप्ट तो हम दिए नहीं है, बस ये बोले कि सेक का उल्टा क्या होता है कॉस इनवर्स, माइनस दो का उल्टा क्या होगा वन बाई दो, माइनस वन बाई दो। अब बस इसमें लगा दीजिए pi by three minus cos के साथ नेगेटिव एंगल, नेगेटिव है तो कंफर्म यहाँ पे क्या आएगा पहले पाई, क्या आएगा पाई माइनस कॉस थीटा का मान वन बटा दो कब होता है साठ डिग्री, साठ डिग्री बोले तो पाई बाई थ्री। अब इसको कर दीजिएगा क्या, इसको कर दीजिएगा pi by three minus pi plus pi by three. आप इसको सॉल्व कर लीजिए थ्री तो हो जाएगा पाई माइनस थ्री पाई और plus pi, pi pi two pi में से तीन पाई गया माइनस पाई बाई थ्री आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से चौदह नंबर भी क्वेश्चन आपका क्या हो गया कंप्लीट। आपका फर्स्ट चैप्टर NCERT का कंप्लीट हो गया। सेकंड चैप्टर भी वीडियो आपको अपलोड कर दिया जाएगा, उसको आज कर दें, आज ही बना देंगे या आज कर देंगे या कल तक आपका सेकंड चैप्टर का वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। आपको पूरा NCERT का सॉल्यूशन, NCERT के NCERT का total solution NRG mathematics channel मेरे द्वारा पूरा सॉल्यूशन करवाया जाएगा। बस आप मेहनत कीजिए और इस तरह से मेहनत कीजिए कि लगे कि हाँ हम कुछ करने वाले हैं, क्योंकि जब जुनून सवार होगा पढ़ाई का ना तो दूसरा चीज़ कुछ नहीं दिखेगा। ध्यान रहे, पढ़ाई इंपॉर्टेंट है अभी। चलिए गुड नाइट, शुभ रात्रि, और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। अगर अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच में सब वीडियो को फैलाइए, शेयर करवाइए और बताइए कि पूरी तरह से आपको NCERT का टोटल सॉल्यूशन फ्री मिल रहा है NRG mathematics चैनल पर। Good night, take care, bye.